तो आप सभी बच्चों का स्वागत है हमारे एनसीईआरटी ट्यूटोरियल हिंदी चैनल में। और इस वीडियो में हम पढ़ रहे हैं कक्षा 10 के इतिहास के अध्याय नंबर 2 को, जिसका नाम है इंडो चाइना में राष्ट्रवाद। और यह है वीडियो नंबर 4 इस अध्याय के ऊपर। इसके पहले 3 वीडियोस किए हैं, तो अगर आपने उन वीडियोस को नहीं देखा तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जहां से आप सारे वीडियोस इस अध्याय के देख सकते हैं। तो अब हम आगे बढ़ते हैं इस अध्याय में और पढ़ते हैं अगला टॉपिक, जो कि है राष्ट्र और उसके नायक। तो देखिए, ये जो टॉपिक है हमारा पूरा, इस टॉपिक में हमें पढ़ना है महिलाओं की स्थिति के बारे में। यानी जो वियतनामी आंदोलन हो रहा था, चाहे वो राष्ट्रवादी आंदोलन हो या फिर उसके बाद जो युद्ध की स्थिति थी, उस समय में महिलाओं की क्या स्थिति थी या फिर महिलाओं की कितनी भागीदारी थी, कैसी भागीदारी थी। तो देखिए, जो वियतनाम का आंदोलन हुआ था उसमें महिलाओं की बहुत ही महत्वपूर्ण भागीदारी थी। उन्होंने काफी बढ़ चढ़कर इस पूरे आंदोलन में हिस्सा लिया था। और उसी चीज के बारे में क्या क्या परिस्थिति थी, हम आगे इन सभी छोटे छोटे टॉपिक्स में पढ़ने वाले हैं। तो पहला टॉपिक है विद्रोही औरतें। तो देखिए, यहां पर जो वियतनाम था, वियतनाम उस पर चीन का काफी ज्यादा प्रभाव था। यानी कि चीन की जो संस्कृति थी उसका वियतनाम की संस्कृति पर बहुत ज्यादा प्रभाव था और बहुत सारे लोग जो थे वो चीनी संस्कृति को ही पालन करते थे, मानते थे। लेकिन चीन में जितनी महिलाओं को आजादी दी जाती थी, उसके मुकाबले वियतनाम में महिलाओं को बहुत ज्यादा छूट दी जाती थी, बहुत ज्यादा उनको आजादी प्राप्त थी। लेकिन उसके बावजूद जो वियतनाम था, वियतनाम की जो महिलाएं थी उनको सामाजिक जीवन में बहुत सारे छूट नहीं प्राप्त थे। वो कोई भी सामाजिक फैसले नहीं ले सकती थी, अपनी जीवन से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण फैसले वो नहीं ले सकती थी। लेकिन जब ये आंदोलन होने लगा तो आंदोलन के दौरान जो औरतों की स्थिति थी वियतनाम में, वो उसमें काफी ज्यादा बदलाव हुआ। यानी कि जो औरतें थी जो कि विद्रोह में शामिल थी या फिर जो युद्ध में शामिल थी, उनको आदर्शों के रूप में दिखाया जाने लगा, उनको काफी प्रोत्साहन दिया जाने लगा, उनको काफी अच्छा माने जाने लगा। और ये एक तरीके से समाज में बदलाव हुआ था जब ये पूरा आंदोलन हो रहा था, वियतनाम का आंदोलन हो रहा था। तो इस दौरान जो महिलाओं की स्थिति थी उसमें काफी ज्यादा बदलाव हुआ और इसको काफी प्रचारित किया गया था, काफी प्रसारित किया गया था। जितने भी जो बुद्धिजीवी लोग थे या फिर जितने भी लेखक थे, बहुत सारे नाटक लिखे गए, लेख लिखे गए, जिसमें कि महिलाओं को, औरतों को हीरो के रूप में, बहुत ही महान काम करने वाले लोगों के रूप में दिखाया गया था। तो इस तरीके से जो औरतें थी जो कि विद्रोह कर रही थी, उनको अच्छा माना जाने लगा, उनको बेहतर दिखाया जाने लगा और उनको आदर्श के रूप में दिखाया जाने लगा। यानी कि नाटक लिखे जाते थे, कहीं पर चित्र होता था, कहीं पर कोई और चीजें होती थी, तो वहां पर ऐसी औरतों को दिखाया जाता था जो कि विद्रोह में शामिल थी। अब इसके बाद देखिए अगला टॉपिक है गुजरे जमाने के नायक। तो देखिए, ये जो टॉपिक है इसमें एक तरीके से ये हमें समझना है कि देखिए यहां पर तो स्थिति हमने बात की कि जो आंदोलन के समय जो महिलाएं थी वो जो विद्रोह कर रही थी उनको उनका महिमा मंडन किया गया था, यानी उनको अच्छा दिखाया गया था। लेकिन ऐसा नहीं था कि सिर्फ उन लोगों को ही दिखाया गया था, बल्कि इतिहास में भी जिन महिलाओं ने बहुत अच्छा काम किया है या फिर विरोध विद्रोह इस तरीके की एक्टिविटी में जो शामिल रही हैं उनको भी काफी ज्यादा उनका भी महिमा मंडन किया गया था। और इसमें से एक जैसे 1913 में फान बोई चाओ जो थे, इन्होंने एक किताब लिखी थी एक किताब लिखी थी ट्रंक बहनों के ऊपर। और ये ट्रंक बहनें जो थी इन्होंने चीन के खिलाफ विद्रोह किया था 39 से लेकर 43 ईस्वी में। और ये जो बहनें थी इन्होंने काफी बड़ी सेना जुटा ली थी, काफी विद्रोह किया था चीन के खिलाफ और वो असफल रही थी। तो उसके बाद वो जाकर एक तरीके से इन बहनों ने खुदकुशी कर ली थी। तो इस तरीके की ऐसी कहानियां जो थी वो काफी प्रचारित प्रसारित की जा रही थी नाटक के जरिए या फिर लोगों को सुनाई जाती थी, बताई जाती थी कि देखिए तो जो लोग हैं वो इससे काफी एक तरीके से प्रेरित हो सकें और ज्यादा से ज्यादा महिलाएं जो हैं या फिर ज्यादा से ज्यादा लोग जो हैं वो युद्ध में या फिर विद्रोह में शामिल हों। इसी तरीके से एक और महिला थी त्रियु अयु। ये जो महिला थी इसके जीवन को भी इसी तरीके से प्रचारित किया गया था, लोगों तक पहुंचाया गया था और इसको इतना ज्यादा प्रचारित कर दिया गया कि जो त्रियु अयु थी इसको एक देवी के रूप में पूजा जाने लगा, देवी के रूप में इसका एक हम कह सकते हैं वैल्यू हो गया। अब देखिए त्रियु अयु के बारे में बात करें तो इसकी भी लगभग ऐसे ही कहानी थी। तीसरी शताब्दी में जो त्रियु अयु थी वो जंगल में चली गई। अब जब वो बचपन में थी, छोटी थी, तो वो जंगल में चली गई, उसके माता पिता बचपन में ही मर गए थे। और इसने भी चीनी जो आक्रमण था या फिर चीनी जो लोग थे जो शासन कर रहे थे वहां पर, उनका विरोध किया था, विद्रोह किया था। और इसने भी अंत में जाकर आत्महत्या कर ली थी जब इसके पास हार आ रही थी, यानी जब ये हारने वाली थी तो हार को ना स्वीकार करके इसने भी आत्महत्या कर लिया था। तो इस तरीके से महिलाओं की स्थिति को देखें तो महिलाओं की स्थिति आंदोलन के दौरान काफी बदली। महिलाओं को एक तरीके से विद्रोह में शामिल महिलाएं या फिर जो विद्रोही किस्म की जो महिलाएं थी उनको काफी प्रचारित प्रसारित किया गया था। अब इसके बाद अगला टॉपिक है वो है योद्धा औरतें। तो देखिए 1960 के दशक में जो महिलाएं थी उनको योद्धा के रूप में दर्शाया गया, योद्धा के रूप में दिखाया जाने लगा। यानी कि कहीं पर आप देख जाते, कहीं पर दीवारों पर पेंटिंग, कहीं पर जो न्यूज़पेपर होते उसमें, या फिर कहीं और पर अलग अलग तरीके से जो महिलाएं थी उनको युद्ध के मोर्चे पर दिखाया जाता था कि जो महिलाएं हैं वो युद्ध लड़ रही हैं, काफी ताकत से लड़ रही हैं, दुश्मन को धूल चटा रही हैं, बहुत ही मजबूती से काम कर रही हैं, इस तरीके से दिखाया जाता था।
इसके साथ ही महिलाओं को योद्धा के अलावा कामगार के रूप में भी दिखाया जाता था, यानी वो फैक्ट्रियों में काम कर रही हैं या फिर खेतों में काम कर रही हैं, कहीं और काम कर रही हैं, यानी कि पूरा जो काम हो रहा है, यानी जो पूरा युद्ध का स्थिति है, पूरा जो वियतनाम युद्ध में है, उसमें महिलाएं जो है वो बढ़ चढ़कर शामिल हैं, बहुत ही ज्यादा हिस्सा ले रही हैं, ऐसा वहां पर दिखाया जा रहा था ताकि जो महिलाएं हैं, देश की महिलाएं जो लोग हैं, वो ज्यादा से ज्यादा प्रेरित हो सके। अब देखिए, जब 60 के दशक में बहुत बड़ी संख्या में सैनिकों की मौत होने लगी, तो उस समय जो लोग थे, जो सरकार थी, जो कम्युनिस्ट पार्टी थी, उसने एक तरीके से लोगों से आह्वान किया कि आप जो महिलाएं हैं वो ज्यादा से ज्यादा सेना में शामिल हुई है। और इस चीज को मानते हुए बहुत बड़ी संख्या में जो महिलाएं थी वो सेना में शामिल हो गई। और ये करती क्या थी, ये महिलाएं घायलों का इलाज करती थी, भूमिगत कमरों या फिर सुरंग का निर्माण करती थी। इसके अलावा जो फ्रंट मोर्चा होता है, जहां पर दुश्मन सैनिकों से लड़ा जाता है, वहां पर भी जाकर ये युद्ध में शामिल होती थी। अब इसका एक कुछ एग्जाम्पल है कि इनकी भागीदारी कितना ज्यादा था, जो महिलाएं थी उनकी भागीदारी। तो देखिए, हो ची मिन्ह जो मार्ग था, जो भूल भुलैया मार्ग था, उस मार्ग पर, वो मार्ग था करीब 2195 किलोमीटर लंबा। इस मार्ग को पहरेदारी करना, इस मार्ग के ऊपर जो 2500 ठिकाने थे उनका हिफाजत करना, हवाई पट्टी का निर्माण करना, हजारों बमों को बर्बाद करना, हजारों किलो की माल ढुलाई करना, ये सभी काम किए जाते थे यंग वॉलेंटियर्स द्वारा। और ये जो वॉलेंटियर होते थे, इसमें से 70 से 80% महिलाएं होती थी, लड़कियां होती थी। तो आप समझ सकते हैं कि कितनी बड़ी संख्या में जो महिलाएं थी उन्होंने इस पूरे आंदोलन में उनकी भागीदारी थी, कितना ज्यादा उनका इस पूरे आंदोलन में योगदान था। अब देखिए, यहां पर यह तो युद्ध की स्थिति की बात हो गई, लेकिन जब युद्ध खत्म होने का बात आया या फिर युद्ध लगा कि अब खत्म होने वाला है या फिर खत्म धीरे धीरे हो जाएगा कुछ समय में, तो उस समय क्या स्थिति थी, तो उसके लिए हम पढ़ेंगे टॉपिक शांति के समय औरतें। यानी कि जब शांति प्रक्रिया आरंभ हो गई, यानी कि अब युद्ध खत्म होने वाला है ऐसा लगने लगा, तो उस समय उसके बाद महिलाओं को योद्धा के रूप में दिखाया जाना कम कर दिया गया और अब महिलाओं को ज्यादा मजदूरों के रूप में दिखाया जाता था, कामगारों के रूप में दिखाया जाता था। यानी जो महिलाएं हैं उन्हें अब सैनिक नहीं बल्कि कृषि कोऑपरेटिव में काम करते हुए, कारखानों में, फैक्ट्रियों में काम करते हुए दिखाया जाता था। यानी जो महिलाएं हैं वो अब कामगार का रूप ले चुकी थी सरकार के लिए, यानी कि जो कम्युनिस्ट पार्टी थी वो इस तरीके से दिखा रही थी। अब इसके बाद आता है अंतिम टॉपिक, काफी छोटा है, और वो है युद्ध की समाप्ति। अब देखिए, युद्ध जो था वो काफी वर्षों तक खींच गया, काफी लंबे समय तक चला। अमेरिका का युद्ध, अमेरिका जब इसमें शामिल हुआ वो युद्ध, तो अमेरिका के शामिल होने के बाद काफी लंबे समय तक चला, अमेरिका के बहुत सारे सैनिक मारे गए, हजारों सैनिक मारे गए। तो इस चीज से परेशान होकर जो अमेरिका के लोग थे वो सरकार के विरुद्ध बोलने लगे, सरकार के खिलाफ खड़े हो गए कि आप आखिर कर क्या रहे हैं, वहां पर आपका जरूरत क्या है, क्यों आप वहां पर शामिल हैं, इस तरीके से सवाल उठने लगे। तो इसके साथ ही जो सरकार थी वहां की अमेरिका की, वो इस बात को समझ रही थी कि हम जो ये युद्ध लड़ रहे हैं इसमें जो हम पाना चाहते थे, हमारा जो मकसद था उसमें हम अभी तक असफल रहे हैं और हाल फिलहाल में हमें लगता भी नहीं है कि हमें कुछ सफलता मिलेगी भी। तो इस चीज को देखते हुए जो अमेरिका था और जो वियतनाम था, यानी जो कम्युनिस्ट पार्टी थी वियतनाम की, इनके बीच में एक शांति समझौता शुरू हो गया और शांति समझौता हुआ जनवरी 1974 में पेरिस में, जिसके बाद ये जो युद्ध था, अमेरिका जो शामिल हुआ था युद्ध में, वो युद्ध खत्म हो गया। लेकिन अभी तक जो उत्तर और दक्षिणी, जो हमने बात की थी कि उत्तरी इलाके में कम्युनिस्ट पार्टी का शासन था, दक्षिणी इलाके में एक निरंकुश शासक का शासन था, तो इन दोनों के बीच जो युद्ध था वो अभी भी जारी रहा। यानी कि जो दोनों पक्ष थे, उत्तरी और दक्षिणी वियतनाम, इनके बीच अभी युद्ध जारी रहा। और जो एनएलएफ था, जो कि दक्षिणी वियतनाम में सरकार का विरोध कर रहा था, निरंकुश सरकार का विरोध कर रहा था, वो लगातार युद्ध में शामिल था। यानी कि जो वहां का शासक था और एनएलएफ, ये दोनों फाइट अभी भी कर रहे थे अमेरिका के हटने के बाद भी। तो इसके बाद 30 अप्रैल 1975 को जो एनएलएफ था उसने राष्ट्रपति के महल पर कब्जा कर लिया और इस तरीके से जो पूरा युद्ध था ये खत्म हुआ। और इसके बाद वियतनाम के दोनों हिस्सों को मिलाकर जो राष्ट्र था यानी वियतनाम राष्ट्र, इसकी स्थापना की गई। और इस तरीके से जो हमारा पूरा वियतनाम का आंदोलन है या फिर वियतनाम में राष्ट्रवाद जो चैप्टर है ये खत्म होता है। तो मिलते हैं आपसे हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।